हाई यह दोस्तों आज हम अपना फिल्ड मैप बनाना देख लेते हैं सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे और अपने मैप को हम ड्रैब करके थोड़ा बड़ा करेंगे दोस्तों अब यहां पर इसके जो पैनल आ गए हैं जैसे कि लोकेशन है लोकेशन में हमें क्या देना है यह मैप है तो लोकेशन में हमें यहां पर इस्टेट देनी पड़ेगी तो हमने इस्टेट दे दिया है और देखिए हमारा युनाइटेड इस्टेट का मैप आ गया है और जब आप बना रहे हों तो उसमें आपका नैट ओनों हो जाए दोस्तों ताकि आपको मैप मिल माली जे लेजन्ट पर हम प्रॉफिट डालते हैं तो देखिए अब क्या होगा तो प्रॉफिट जैसे हमने डाला दोस्तों तो इसने हर इस्टेट को अलग-अलग कलर दे दिया है जैसे कि आप यह छोटे से पॉप-प विंडो में देख रहे हैं जोजिया और यह देखिए मौन्टोना यह देखिए एजोना ठीक है इस तरह से लेकिन हम यह पर प्रॉफिट की जगे रीजन डाल लेते हैं तो अब बैस्ट है दोस्तों अब देखिए यह पर क्या हो गया यह इस्ट बैस्ट नोर्ट साउथ जोन में हमारा मैप जो है वो कन्वर्ट हो गया है तो दे प्रॉफिट को हम प्रॉफिट को हम टूल टिप्स में डालते हैं तो देखिए यहां पर हमें अब किसी भी मैप पे ले जाएंगे तो देखिए वहां पर उसका सम औफ प्रॉफिट दिखा रहा है देख पारें आप नीचे छोटी सी विंडो आ रही है सबसे लाश्ट में समप प्रॉफिट की स्टेट आ रहा है रिजन आ रहा है और समप प्रॉफिट आ रहा है ठीक है दोस्तों इस तरह से हम अपना फिल्ट मैप बनाते हैं और अगर आपको और इसमें और आपको कोई साभी चेंज करना तो यहां से कर सकते हैं दोस्तों से और मैप सेटिंग कंट्रोल मैं इसमें हमें कुछ नहीं करना जनल में जाते दोस्तों इध और शेडो भी सकते हैं और इसका चाहल जो टाइटल विडियों में बढ़ा कर नहीं है जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बता चुपा हूँ आपको एक इस तरह से आपको टाइटल का कलर भी चेंज करना है और उसको मिडिल अलाइन करके कोई कलर दे देना है दोस्तों देखे ठीक है और यही सब काम होते हैं दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो आप अपन मर्जी से कर सकते हैं जैसा मर्जी आप इसको शेप दे सकते हैं और इसको बड़ा कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह हमारा फिल्ब मैप था ओके थेंक यू